राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सफ़र में ले जाने वाली कुछ खास और सिंपल सी आसान रेसिपियाँ, जिनको मैं बनाऊँगी बिना तले भुने, ठीक है ना। वैसे तो मैं बहुत सारी आपको रेसिपियाँ दे चुकी हूँ जो कि हम सफ़र में लेके जाते हैं। मैंने सोचा चलिए बहुत सिंपल सी रेसिपियाँ बना रही हूँ, वो भी आपको दे देती हूँ। तो सिंपली यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है, इसमें डाल दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल और सरसों का तेल गर्म होते के साथ ही जो है जीरा, थोड़े सरसों के दाने, थोड़े से मेथी के दाने, थोड़ा सा गरम मसाला यानी खड़े मसाले और अदरक और हरी मिर्च काट के डाल दी है और इस तड़के को थोड़ा सा हल्का सा भून लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर गाजर डाल देते हैं। तो गाजर को मैंने पहले ही काट लिया था। थोड़ी जल्दी में मैं ये रेसिपी बना रही थी क्योंकि आज हमें रात में बैठना है और मैं ये खाना शाम के टाइम में बना रही हूँ, तो उसी वजह से आपके साथ शेयर किया है कि जल्दबाजी सभी को होती है। हल्का सा ही गाजर को फ्राई सा करने के बाद इसमें बेसिक मसाले जैसे कि हल्दी, नमक, मिर्च, कसूरी मेथी, बस यही डाल देना है। इससे ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, इसी से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बन जाती है। अब सभी मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पर आलू डाल दिए हैं। तो आलू को मैंने छील के काट लिया था, धो धा के अच्छे से यहाँ पे रख ही लिया था जल्दबाजी में। तो इसको भी हम थोड़ा अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसको कवर कर देते हैं। इसको छोड़ेंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर। तो इसको हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर आगे का काम करते हैं। हैवी सी तली वाली मैंने यहाँ पर ये कढ़ाई ले ली है और इसमें डाल दिया है नमक। तो वैसे तो अक्सर आपने देखा होगा ये जो मैं काम करने जा रही हूँ यानी कि रेसिपी बनाने जा रही हूँ, अधिकतर आजकल घी या फिर ऑयल वगैरह में बनाई जाती हैं, लेकिन मैं इसको बिल्कुल हेल्दी वे में बना रही हूँ और बिल्कुल एकदम ट्रेडिशनल तरीके से, यानी जैसे हमारी दादी और नानी इसको बनाती थी, हम भी बनाते थे बचपन में, उसी तरीके से बना रही हूँ। नमक को हमें पहले थोड़ा सा गर्म कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर मखाने डाल लेने हैं। तो हमें यहाँ पर मखानों को डालना है। अब मखाने बिल्कुल सिंपल भी भुने जाते हैं, जैसे बिना तेल के या बिना नमक के उस तरीके से भुने जाते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। घी में भुने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली सी लगते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा और साधारण सा तरीका है। इससे जो हमारा मखाना होता है उसमें एक नमकीनपन भी आता है। जैसे हम सफ़र में जाते हैं तो थोड़ा नमकीन खाने का मन करता ही है, फीके फीके अच्छे नहीं लगते हैं तो और जल्दी से भुन भी जाते हैं। तो मैंने इनको नमक में भून लिया है और जब ये अच्छे से क्रिस्पी से हो गए हैं इनको निकाल लिया है। और ये आटा वाली मैंने छलनी ले रही है, ये मेरी स्टील की जाली वाली छलनी है, प्लास्टिक की छलनी मत लीजिएगा नहीं तो वो जल जाएगी एकदम से। और इस तरीके से छान के इसका एक्स्ट्रा नमक निकाल देना है, वापस से नमक इसी में डाल देना है। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ मूंगफली। तो मूंगफली अधिकतर सेवेंटी परसेंट सभी को भूननी आती है।
तो हमें गैस का फ्लेम रखना है, यहाँ पर लो, एकदम लो करके रखना है और कम से कम इन मूंगफलियों को सात से आठ मिनट के लिए, दस मिनट के लिए भून लेना है, जब तक ये अच्छी सी क्रिस्पी नहीं हो जाती है। तो नमक में इन मूंगफलियों को भूनने से इनमें एक तो बहुत ही अच्छा नमकीन पन आता है, ऊपर से बहुत ही अच्छे से भून जाती है। जैसे मार्केट में आती है ना, बिल्कुल ऐसे ही ये भून के तैयार हो जाती है। अब ये रेसिपी मैं इस वजह से बना रही हूँ, अक्सर जब भी हम सफ़र पे जाते हैं तो लगभग में तीसरे महीने हम जाते ही हैं श्री वृंदावन धाम जी को। और मैंने बहुत ध्यान किया है कि जो ट्रेन वगैरह में बच्चों का साथ होता है तो बच्चे खाने की चीज़ मांगती ही हैं तो वहाँ पे ज़्यादा करके जैसे पॉपकॉर्न हो गई, चने हो गए, मूँगफलियाँ हो गई, और जो चने होते हैं भीगे हुए काले चने, मतलब उसकी चाट होती है, वो ही सब कुछ आती है। तो बच्चे एक बार को बोल ही देते हैं लेने के लिए, बट अब बाज़ार का बिल्कुल भी खाने का मन करता ही नहीं है, बिल्कुल ही मतलब हमने छोड़ से ही दिया एक तरीके से पूछा जाए। तो मैंने वही रेसिपियाँ घर पे ट्राई की है और पहले मैंने बच्चों को खिला खिला के देखी है, तो बच्चे इनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मैंने सोचा घर से ही बना के लेके जाते हैं, है नहीं, तो ये हमारे पैसे भी बच जाएंगे, ऊपर से बच्चों को कुछ घर का भी खाने के लिए मिल जाएगा। तो नौ से दस मिनट के लिए मैंने मूंगफली की जो गिरी थी उनको अच्छे से भून लिया है। जब उनका छिलका उतरने लगा था वो भी मैंने आपको प्रोसेस दिखाया जब तक उनको भूनना होता है। उसके बाद यहाँ पर ये मैंने पॉपकॉर्न ले ली है। ये पॉपकॉर्न हम बचपन में इसी तरीके से भूनते थे, बल्कि घर पे क्या करते थे, आ, रेत में भूनी जाती थी ये, नमक में भी भून लेते थे बहुत सारे लोग, लेकिन पहले गरीबी इतनी होती थी ना कि नमक पॉप मतलब नमक में पॉपकॉर्न भूनना भी बहुत बड़ी बात सी मानी जाती थी एक तरीके से। तो कढ़ाई में जैसे यहाँ पर नमक तो मेरा गर्म था ही, तो जैसे मैंने यहाँ पर ये पॉपकॉर्न डाल दिया और काफ़ी सारी मैंने डाल दी थी। इनको हमें इस तरीके से कवर सा कर देना है और बस इनको बढ़िया से भून लेना है। भून नहीं लेना है, एकदम ये पॉपअप हो गई है, मतलब खिली खिली बन चुकी है। एक बात का आप ध्यान रखिएगा, जैसे यहाँ पर ये जो पॉपकॉर्न थी ये खूब सारी हो गई थी और यहाँ पर मेरे पास इतना बड़ा कोई ढक्कन नहीं है कि इस कढ़ाई को कवर कर सके, तो मैंने इसको हल्का सा नीचे से दबा दिया था। मैंने सोचा ये ऊपर को उठेगी नहीं और हल्की सी ना नमक पे लग सी गई थी, तो थोड़ा सा ध्यान से भूनिएगा। तो चलिए यहाँ पर ये मेरी तीनों रेसिपी तो तैयार हो चुकी है। अब ये देखिए जो हमारी आलू और गाजर की सब्जी थी, टोटली आपने देखा उधर मैंने जितना काम किया है इतनी देर में ये सब्जी बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। फाइनल टच दे दिया है मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालकर। इस सब्जी को बनाने के लिए ना लहसुन डाला गया है, ना प्याज डाली गई है, ना टमाटर डाले गए हैं, ना बहुत ज़्यादा गरम मसाले डाले गए हैं। ये सब्जी जितना सिंपल वे में बनाई जाती है उतनी ही खाने में ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए फाइनली यहाँ पर ये मेरा इतना काम तो होकर तैयार हो चुका है। लगभग में तो मेरी सारी रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। और ये देखिए चने, मैंने सोचा था मैं चने भी भून लेती हूँ और मैंने भून भी लिए थे। वैसे खाने में तो ये सही लग रहे थे बट उस तरीके से भुने नहीं थे जिस तरीके से आपको बताना चाहिए। तो मैंने सोचा चलिए रेसिपी आपके साथ शेयर नहीं करती हूँ, अच्छा नहीं लगता। जब परफेक्ट भून जाएंगे मुझसे तो रेसिपी आपके साथ शेयर कर दूँगी।
उसके बाद यहाँ पर देखिए जो ये सब्ज़ी है बनके तो हमारी तैयार थी, इसको हल्की सी ना मैसी मैसी सी कर लेते हैं। अब सफ़र में जब हम कोई सब्ज़ी लेके जाते हैं तो कोशिश करते हैं वो एकदम सूखी सब्ज़ी हो मतलब उसमें तरी वगैरह नहीं होनी चाहिए। सूखी सब्ज़ी होते हैं तो टिफ़िन वगैरह में करके कैसे भी आप कपड़ों के बीच में भी दबा सकते हो, मान लेते हैं जैसे बैग ही लेके जाते हैं। हम कोशिश करते हैं कि कम से कम सामान लेके जाए तो एक से दो ही बैग हमारे पास होते हैं जिसमें हमारे कपड़े वगैरह भी होते हैं। मान ला जाए तो एक ही बैग होता है वैसे हमारे पास तो दूसरा बैग तो हमारे भगवान जी के कपड़े वगैरह का ही होता है, प्रसाद वगैरह लाना होता है तो उसी में ही दबा लेते हैं। तो इसीलिए सूखी सब्ज़ी बनाई है मैंने बिल्कुल ही। और बस लास्ट मैंने यहाँ पर roti बना दी है। इस बार सबने मना कर दिया था कि ना पूरी खानी है ना पराठे खाने हैं, तो मैंने सोचा बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी बनाती हूँ सारी की सारी। तो यहाँ पर मैं शाम का खाना बना ही रही थी और हमारी लगभग में रात की ट्रेन होती है डेढ़ से दो बजे के बीच में। अब जैसे कि सर्दियाँ चल चुकी है तो मैं शाम के टाइम में ही खाना बना के रख देती हूँ आठ से नौ बजे के बीच में ही। उसके बाद एक दो घंटे का आराम कर लेते हैं और बस फिर उठा के अपनी पैकिंग की चीज़ें निकल जाते हैं अपने धाम दर्शन के लिए। तो इसको मैं एक लंच बॉक्स में कर देती हूँ और बाकी जो सब्ज़ी बची है उसको हम खा लेंगे अब शाम के टाइम में। तो यहाँ पर उबले हुए चने को छोड़कर टोटल तैयारी कर दी है मैंने पैकिंग की। तो अभी इसे मैं पैक करके रख देती हूँ। अभी कुकर में चने उबल रहे हैं क्योंकि चने मैं सबसे लास्ट में उबालती हूँ क्योंकि ये खा, खाए जाते हैं कल करीब ग्यारह बारह बजे करीब, तो ख़राब होने का भी डर सा लगता रहता है। तो खाना वाना बना के सभी काम निपटा के सबसे लास्ट में चने ही उबालती हूँ और चने तो मैं अक्सर लेके ही जाती हूँ। तो आपने देखा यहाँ पर मेरी सारी ही रेसिपियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। अब कुछ कमेंट्स आ सकते हैं, शाम के टाइम में खाना बना के रख दिया खाओगे अगले दिन तो कोई बात नहीं है, धाम पे ऐसा चल जाता है। घर में काम करने वाली मैं अकेली हूँ तो मैं अपने काम को अपने हिसाब से ही जो है सेट करके चलती हूँ। वैसे भी जब हम बाहर जाते हैं तो बाहर के खाने से अच्छा है अपने घर का बासी खाना भी खा लेंगे तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। तो फाइनली सारी रेसिपी मैंने आपको दिखा दी है। कुकर देख रहे हैं ना, उसमें अब मेरे चने उबल ही रहे हैं, वैसे भी उबल ही चुके हैं, अब उनका पानी निकालना ही बाकी है। तो इन मूंगफलियों को भी मैं एक लंच बॉक्स में रख लेती हूँ। ये जो पॉपकॉर्न है इनको मैं एक पिन्नी में जो है निकाल लेती हूँ। कभी कभी ये जिप लोग बैग आ जाते हैं ना हमारे घर में तो मैं इनको संभाल के रख लेती हूँ। तो ये मेरे इसी दिन काम आते हैं खासकर। हम और कहीं जाते नहीं हैं श्री वृंदावन धाम जी के अलावा, और लगभग में कभी दूसरे महीने कभी एक महीना बीच में छोड़ के ऐसे जाते हैं तो आपको खूब सारी ट्रैवल की रेसिपी भी मिल ही जाती हैं। और हमेशा थोड़ी सी अलग अलग रेसिपी लेके जानी होती है सिवाय एक चने को छोड़कर। तो फाइनली यहाँ पर सारी तैयारी हो चुकी है। तो राधे राधे दोस्तों, मिलती हूँ आपसे श्री वृंदावन धाम जी में। कुछ इमेज के द्वारा आपको दर्शन कराती हूँ और कुछ लाइव में आपको दर्शन कराऊंगी।